RJD और जेडीयू गठबंधन टूटने की कगार पर पहुंच चुका है। चर्चा है कि nitish kumar 28 जनवरी को मुख्यमंत्री पद की शपथ भी ले सकते हैं। इसे लेकर शुक्रवार को पटना में दिन भर बैठकों का दौर जारी रहा। राबड़ी आवास पर लालू तेजस्वी ने RJD कोटे के मंत्रियों के साथ बैठक की। वहीं nitish kumar ने भी सीएम आवास पर अपने नेताओं से मुलाकात की है। उधर दिल्ली में बिहार की सियासी हलचल को देखते हुए बीजेपी के शीर्ष नेताओं ने भी मीटिंग की। इसमें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के महासचिव बीएल संतोष भी शामिल हुए। वहीं भाजपा सूत्रों की माने तो nitish kumar आज मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकते हैं और रविवार को नौवीं बार सीएम पद की शपथ लेने का रिकॉर्ड बना सकते हैं। इसे लेकर बीजेपी ने शनिवार को पटना में विधायक दल की बैठक बुलाई है। 26 जनवरी के कार्यक्रम में भी सीएम nitish kumar और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव डेढ़ घंटे साथ रहे, लेकिन दोनों ने आपस में बात नहीं की। इसके बाद राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर के टी पार्टी में बुलाने पर सीएम nitish kumar पहुंचे, लेकिन डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव नहीं गए। शिक्षा मंत्री आलोक मेहता को छोड़कर RJD का कोई भी नेता विधायक टी पार्टी में नहीं पहुंचा। राजभवन में सीएम करीब 50 मिनट मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने मीडिया से दूरी बनाए रखी। खास बात यह थी कि सीएम नीतीश ने कुर्सी से उठकर पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी से जाकर मुलाकात की। राजभवन से निकलने के बाद जब उनसे तेजस्वी के नहीं आने को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा कि उन्हीं से जाकर पूछ लीजिए। चर्चा इस बात की भी है कि nitish kumar 28 जनवरी को एक बार फिर मुख्यमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। इन चर्चाओं को लेकर जब पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी से पत्रकारों ने सवाल किया तो उन्होंने कहा, राजनीति में किसी के लिए दरवाजे परमानेंट बंद नहीं होते हैं, अगर बंद होता है तो खुलता भी है। वहीं पटना पहुंचे बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने कहा कि लोकसभा चुनाव को लेकर कल बैठक बुलाई गई है। बिहार में सत्ता बदलने को लेकर मौजूदा सरकार बताएगी। सम्राट चौधरी ने सुशील मोदी के दरवाजे खोलने वाले बयान पर कहा कि दरवाजे खोलने पर जिन्होंने बयान दिया है वही बताएंगे, रास्ते के बारे में भी वही बता सकते हैं। बीजेपी के स्तर पर कोई बात नहीं है, पूरी तरह से क्लियर रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि भाजपा जिस तरह से लड़ते चली आ रही है, इस तरह से आगे भी लड़ेगी। पगड़ी खोलने पर उन्होंने कहा कि पगड़ी का जवाब है, पगड़ी के समय पर ही दूंगा। तो बिहार में इस तरह से एक बार फिर से सियासी उठापटक तेज है। nitish kumar के पलटी मारने की पूरी संभावना फिर से नजर आ रही है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।